हे गाइस देखो यहाँ पर एक ऐसा स्टॉक है जो लगभग सिक्सटीन रुपीज़ के आजू बाजू चल रहा है। इस कंपनी के अंदर गवर्नमेंट की भी सर काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी है, गवर्नमेंट की काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी, आप ये समझ लीजिए। पूरी तरीके से कंप्लीट वे में सर ये सरकारी कंपनी नहीं है। मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता देना चाहता हूँ ताकि आपको ऐसा ना लगे कि भाई ये तो कुछ और बता दिया गया करके। लेकिन जिस तरीके से खबर आ रही है सर, माना जा रहा है कि ये स्टॉक सबको पीछे छोड़ सकता है। तो यहाँ देख लीजिए, मैं बात कर रहा हूँ सर वोडाफोन आइडिया के बारे में। वोडाफोन आइडिया देख सकते हो छः परसेंट भागता हुआ नजर आया। यहाँ पर बोला जा रहा है सिटी ने, सिटी ने, सिटी कोई बड़ी छोटी मोटी चीज़ नहीं है सर, वो सिटी नहीं जो शहर में रहते हो सर, वो सिटी नहीं है। समझिए पहले ये है कौन भाई। देखो सर याद रखें, अगर राहुल गांधी कुछ बोलते हैं तो कुछ नहीं होने वाला, मोदी जी बोलते हैं तो बहुत कुछ होने वाला है सर। आप बोलेंगे भाई ऐसा क्यों? तो कहने का मतलब है सर जो कुर्सी पर बैठा है वो उसी, उसी का तो चलेगा ना सर पावर। आने वाले दिनों में राहुल गांधी जी बैठेंगे तो वो जो बोलेंगे वही होगा। कहने का मतलब वही मैं आपको बोल रहा हूँ। तो सर सिटी अगर आप देखो तो कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, ये बहुत पावरफुल चीज़ है सर। ये लगभग क्रेडिट रेटिंग एजेंसी की तरह है सर, रिसर्च करती है बहुत बड़े लेवल में सर, इतने बड़े लेवल में रिसर्च करते हैं सर ये लोग, इतने बड़े लेवल में कि सर ये पूरे वर्ल्ड में इनका नाम है, पूरे वर्ल्ड में। ऐसे मतलब सर ऐसे ब्रोकरेज रिपोर्ट के लिए ना बड़ी बड़ी कंपनियां तरस जाती है, इतनी बड़ी चीज़ है। तो छोटी मोटी चीज़ मत समझ लीजिएगा। इसने बोला है कि भाई देखो मेंटेन बाय कॉल ऑन, यहाँ पे देख सकते हो जो बताया जा रहा है एक्सपेक्टेशन ऑफ फेवरेबल एजीआर, जो भी एजीआर से रिलेटेड सर जो केस चलता हुआ नजर आ रहा है ना सर, वो फेवरेबल आ सकता है। फेवरेबल कहने का मतलब सर सरकार जैसा चाहती है और कंपनी जैसा चाहती है तो कंपनी के तरफ आएगा सर। ये जो सरकार ने बोला था कि भाई सबको ये एजीआर जो ड्यू है वो पे करना पड़ेगा, जैसे एयरटेल, वोडाफोन आइडिया और जियो को, लेकिन सर जियो को नहीं पे करना पड़ेगा, ये थोड़ा सा ही पे करना पड़ेगा। ये इस वजह से है क्योंकि सर जियो तो अभी हाल फिलहाल में आया है, एयरटेल, वोडाफोन आइडिया ये कंपनियां बहुत पुराने समय से काम कर रही है, इस वजह से। तो अगर ये मान लेते हैं कि वोडाफोन के फेवर में, मतलब जैसा वोडाफोन चाहता है उस तरीके से अगर मान लेते हैं कि आ जाता है सरकार की तरफ से जो है खबर, तो सर इस कंपनी को काफ़ी बड़ा बेनिफिट हो सकता है। और फिर बताया जा रहा है कि ये स्टॉक आपको काफ़ी बड़ा रिटर्न भी निकाल कर दे सकता है सर वोडाफोन आइडिया। पहले तो सर संजीव भसीन जी ने इसका 28 का टारगेट दे रखा था, संजीव भसीन जी ने, जिसमें बोला जा रहा है कि देखो ये जो लगभग वोडाफोन आइडिया की तरफ से जो भी यहाँ पर देखने को मिलेगा sir chief justice of India, तो इसके वजह से भाई इनका जो टारगेट रखा गया है ट्वेंटी थ्री रुपीज़ का है, और परसेंटेज में अगर आप देखना चाहोगे तो भाई थर्टी एट परसेंट का है। छोटा मोटा टारगेट नहीं है सर, थर्टी एट फोर्टी परसेंट तक का टारगेट, और वो भी सर वोडाफोन आइडिया, मतलब पता है एक लाख करोड़ की कंपनी बन जाएगी सर, ये एक लाख करोड़ की कंपनी बन जाएगी। जहाँ पर बोला जा रहा है कि द मैनेजमेंट इज़ ऑप्टिमिस्टिक, मतलब आशावादी हैं सर, इनको उम्मीद है कि हाँ अच्छा ही होगा।
About the favourable outcome in AGR case believe the, यहाँ देख सकते हो गवर्नमेंट रिमेन सपोर्टिव। और गवर्नमेंट सर यहाँ पर सपोर्ट करते हुए इस वजह से भी नज़र आ सकती है क्योंकि Market के अंदर, स्टॉक Market के अंदर नहीं सर, मतलब Market के अंदर, फिजिकल Market के अंदर अगर आप देखोगे तो सर जियो ने सबका जीना हराम कर दिया, क्योंकि जिस तरीके से 25% इन्होंने बढ़ाया है इसकी वजह से सर आम आदमी को तकलीफ हो रहा है। इसको बोलते हैं सर कॉम्पिटिशन। कॉम्पिटिशन तो कॉम्पिटिशन नहीं है यहाँ पर, केवल एक ही कंपनी बहुत अच्छी तरीके से Market को ये कर रही है सर, लीड कर रही है। तो जियो ने प्राइस बढ़ाया, एयरटेल ने भी बढ़ा दिया, वोडाफोन आइडिया को भी बढ़ाना पड़ा। तो ये सारी चीज़ें होती हैं यहाँ पर। अगर मान लेते हैं कि बहुत ज़्यादा कंपटीशन रहा, पाँच छः कंपनी रही टेलीकॉम सेक्टर में, तो सर कोई अपना प्राइस नहीं बढ़ाएगा, प्राइस नहीं बढ़ाएगा। तो इसीलिए वोडाफोन आइडिया को ज़िंदा रखना ज़रूरी है, ये सरकार का मानना है। नहीं तो मोनोपोली हो जाएगा। तो सर अभी तो देखिए रिचार्ज केवल पच्चीस परसेंट ही महंगा हुआ है, कहीं ऐसा ना हो जाए कि लगभग डबल ही हो जाए, तो सर थोड़ा आम आदमी को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाएगी। जहाँ पर बोला जा रहा है कि भाई जो कंपनी है, कंपनी देख सकते हो, company is already on the, यहाँ पर देख सकते हो ये जो फाइनेंशियल क्राइसिस में आपको देखने को मिला। अब सर ऐसी कंपनी है जो कुछ खास प्रॉफिट नहीं कर पा रही है, ऊपर से मतलब जो इनके ऊपर और बर्डन डाल दिया जाएगा तो कंपनी सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। तो जहाँ पर बोला जा रहा है कि भाई ये जो 10 साल का पीरियड का इनको एक बार पैसा मांगा जा रहा है, ये इनके ऊपर बर्डन बन जा रहा है। एक लाख करोड़ रुपए मतलब ये इनके लिए मतलब बहुत ज़्यादा बर्डन बन जा रहा है। सर अगर ये जो ए जी आर ड्यू वाला मामला है अगर ये सॉल्व हो जाता है तो जिस तरीके से अभी देखेंगे तो टोटल 19 एनालिस्ट ने यहाँ पर बोल रखा है सर, कितना टोटल 19 यहाँ पर बोल रखा है कि भाई देखो इनमें से तीन लोगों ने बोला है कि स्ट्रॉन्ग बाय करो, खरीदो वोडाफोन आइडिया, कोई दिक्कत की बात नहीं। एक लोगों ने बोला है खरीदो, बाकी सिक्स का मानना है कि सर होल्ड करो। यहाँ पर सर तीन लोगों का मानना है कि बेचिए और सिक्स लोग और जो छः लोग हैं उनका भी मानना है कि और ज़्यादा बेचिए। तो कहने का मतलब है कि सर यहाँ पर जो है ये होल्ड वाले तो सर बीच में ही है, मतलब ये ना खरीदने और ना बेचने के लिए बोल रहे हैं, ये बोलना चाहते हैं जस्ट बैठो, मतलब इसको भी हम बाय में ले लेंगे। क्यों? क्योंकि ये भी उम्मीद कर रहे हैं कि प्रॉफिट हो सकता है। होल्ड का मतलब सर क्या? होल्ड मतलब क्या? मतलब उम्मीद कर रहे हैं कि हाँ भाई जो भी होगा अच्छा होगा यहाँ से। बाकी यहाँ पर देखेंगे तो जो भी है अराउंड नाइन लोग बोल रहे हैं कि भाई बेचो। तो देखो कुछ लोग घबराए हुए भी हैं कि कंपनी का कंडीशन बहुत ख़राब है, इससे बेटर ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है तो फिर क्यों यहाँ पर रहना करके। लेकिन जिस तरीके से सर ये कंपनी का डेट वगैरह थोड़ा कम हो जाएगा, बर्डन कम हो जाएगा, तो ऑटोमेटिक सर कंपनी थोड़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग बनती हुई नज़र आ सकती है। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो दूसरों की बात तो छोड़िए सर, म्यूचुअल फंड वाले यहाँ पर देखेंगे तो म्यूचुअल फंड वाले ने भी काफ़ी अच्छा पैसा डाल रखा है, देख लीजिए ये म्यूचुअल फंड वाले हैं सर, ये बताया जा रहा। तो म्यूचुअल फंड वाले को भी लग रहा है कि नहीं वोडाफोन आइडिया कुछ अच्छा कर सकती है। पहले इनके पास देख लीजिए 2.9 परसेंट था, फिर लगभग और घटाया और घटाया और घटाया, और सीधा देख लीजिए कि सर 1.79 परसेंट से अभी कितना कर लिया इन्होंने, तो 4.75 परसेंट। तो म्यूचुअल फंड वाले ने सर 5 परसेंट खरीदने की हिम्मत की, मतलब दाद देनी पड़ेगी भाई, इतना ज़्यादा खरीद रहे हैं मतलब कंपनी अच्छा परफॉर्म कर सकती है। और ये है सर फॉरेन इन्वेस्टर्स, ये हैं फॉरेन इन्वेस्टर्स सर, यहाँ पर भी आपको लिखा हुआ रहेगा फॉरेन इन्वेस्टर्स करके, यहाँ देख सकते हो फॉरेन इन्वेस्टर लिखा हुआ है। तो सर इनके पास भी लगभग दो परसेंट था, आज इनके पास कितना है सर ट्वेल्व परसेंट।
बारह परसेंट। देख रहे हो किस कदर सर हिस्सेदारी खरीदी जा रही है यहाँ पर, इस कदर सर ये लोग खरीद रहे हैं, पता नहीं इनको लग रहा है कि बहुत अच्छा हो सकता। प्रमोटर के पास तो जो भी है थर्टी एट परसेंट है। बाकी म्यूचुअल फंड जो देख सकते हो लगभग बताया जा रहा है फोर पॉइंट सेवन फाइव। फिर यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर हो जाते हैं, पब्लिक हो जाता है और अदर्स भी हैं सर। अदर्स कितना है तो अदर्स में ट्वेंटी फोर। और यही अदर्स मतलब कौन सर? अदर्स मतलब कौन भाई? फॉरेन डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड सब वही है तो, तो सर ये अदर मतलब है गवर्नमेंट। ये गवर्नमेंट ने भी यहाँ पर पैसा लगा रखा है सर, सोच लो। और ये है सर वोडाफोन आइडिया। तो यहाँ पर भी अगर आप चाहो तो आप चेक कर सकते हो, यहाँ पर ये देख सकते हो, ये है गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट के पास कितना है सर? ट्वेंटी थ्री परसेंट हिस्सेदारी है। पहले इनके पास थर्टी थ्री परसेंट हिस्सेदारी था, देख लो। तो एक तरीके से लगभग वोडाफोन आइडिया पर सभी लोग पॉजिटिव हैं सर। और यहाँ पर ख़रीदने वाला कौन है? तो म्यूचुअल फंड वाले, फॉरेन वाले, डोमेस्टिक वाले सर, इन लोगों ने बड़ा माल उठाया है। फॉरेन इन्वेस्टर दो परसेंट से बारह परसेंट, डोमेस्टिक इन्वेस्टर दो परसेंट से सीधा पाँच परसेंट ये लोग कूद गए सर। और ये अभी अभी हुआ है, अभी अभी हुआ है सर। ये उम्मीद किया जा रहा है कुछ अच्छा हो सकता है इस वजह से। बाकी ये कोई रिकमेंडेशन, एडवाइस या टिप्स नहीं दे रहा हूँ मैं यहाँ पर। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपने demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर demat account बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपने demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में सर।